नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं BNN News तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमुखबर से पती को सर्प्रेस देने के लिए साइबर अपराधियों के प्रलोबर में फसकर पतनी ने अपनी सारे जूइलरी बेच साइबर अपराधियों को करीब 12 लाक रुपए दे दिये अब पती साइबर सेल के चक्कर काटने को मजबूर है मामला जारखंड के राजधानी राची का है साइबर सेल मामली की चानबीन में जोटे हुई है साइबर अपराधी अपने नापाक मनसुबों को अंजाम देने के लिए लोगों को अपने जाल में फसाने की कवायत करते रहते हैं ऐसा ही एक मामला सामने आया है राची में जहां ही कव्यक्ति को बियाम जड़ुकार और 25 लाख रुपई की लोटरी जीतने का प्रलोबन देकर ठगी का शिकार बनाया गया हलाकि पीडित के अनुसार उन्होंने ठगों की बातों को नजर अंदास कर दिया लेकिन साइबर अपराधियों ने उनकी पत्नी को लालच के जाल में फास लिया और पत्नी से धीरे-धीरे मोती रखम एठी दिया दरसल पत्नी अपने पती को सर्प्राइस देने के लिए साइबर ठगों की बातों में आकर सारे गहने बेजकर करी बारा लाग रुपे ठगों को दे दिया लेकिन लोट्री की रखम और बियंडर डोकार जब उसे नहीं मिली तब पत्नी ने पती को ठगी की पूरी कहानी बताई इसके बाद पती के पैरो तले जमीन खिसक गए पीडिते सायद नायर शाह साइबर सेल पहुँचा और शिकायत दरज कराई हलाकि साइबर सेल में उनसे आवेदन तो ले लिया गया है लेकिन रेसिविंग नहीं दी गई इसलिए शाह परिशान है वह पिछले 13 दिसंबर से साइबर सेल के चक्कर काट रहा है खबरों में अब तक लिए बस अतना की मिलते हैं फ्रेंसे ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए बीनन नियूज